चलिए जल्दी से गेस कीजिए आज के किचन में क्या बन रहा है। आज बन रही है mango kulfi. बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत ही पसंद आती है ये mango kulfi. इतनी क्रीमी, इतनी टेस्टी, देखिए तो आ रहा है ना देख के आपके मुंह में भी पानी। तो क्यों ना आप इस रेसिपी को ट्राई करें। मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें और देखेंगे आप कैसे बिल्कुल सही तरीके से mango kulfi बनाएंगे। टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी और क्या-क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए mango kulfi बनाते हुए, ये भी आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ आज। घर पे बनाई गई इस mango kulfi की खास बात यह है कि इसमें बर्फ़ बिल्कुल भी नहीं जमती और तो और इसके लिए गैस की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 2-3 इंग्रेडिएंट से ये झटपट बन जाती है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा, मेरी गारंटी है बाज़ार से अच्छी mango kulfi आप घर पे बना लेंगे। स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG food world में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। Super creamy super tasty kulfi बनाने के लिए आपको लेना है 300 ग्राम मैंगो। ये दो ज़्यादा हैं, अभी मैं एक मैंगो ले रही हूँ। इसको अच्छे से धो लेंगे और इसका जो छिलका है ऊपर का उसे हटा देंगे नाइफ से भी और आप पीलर की मदद से, जैसे आपको सूटेबल हो। आम मैंने जो यहाँ पे लिया है वो सफ़ेद आम लिया है। आपके यहाँ पे जो आम अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं, दशहरी हो, चौसा हो। गर्मियों में आम खाने का तो अलग ही मज़ा है और आम से बनी चीज़ों में तो मज़ा ही आ जाता है। दोस्तों मैं ये आपके लिए रेसिपी बहुत हिट एंड ट्रायल करने के बाद लाई हूँ। मैंने बहुत सारे तरीके अपनाए इस कुल्फ़ी को बनाने के लिए, पर जो ये तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बेस्ट था ये। इससे बहुत ही अच्छी कुल्फ़ी जमी है। मैंगो को छील के उसके पीसेस कट कर लेंगे। इसमें कोई भी एक्यूरेसी नहीं चाहिए क्योंकि इसे हमें मिक्सी में पीसना ही है। अब एक बाउल में ये सारे पीसेस को हम डाल देंगे। आइसक्रीम कुल्फ़ी बनाने के तो बहुत तरीके हैं, गैस जलानी पड़ती है, घंटों घंटों दूध उबालना पड़ता है। तो जो तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ना, उसके लिए आपको घंटों घंटों गैस के पास भी खड़ा नहीं रहना पड़ेगा गर्मी में, हाय राम। और ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट्स भी नहीं चाहिए होंगे। बस ध्यान रखें पूरी रेसिपी एंड तक देखें क्योंकि मैंने इसमें एक एक टिप एंड ट्रिक आपके साथ शेयर किया हुआ है कि कैसे mango kulfi को सही तरीके से बनाना है। अब जो भी हमने पीसेस कट किए हैं उसे मिक्सी जार में डाल देंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। 3-4 पल्स में अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। अब बाकी तैयारी कर लेते हैं। एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे ये malai, आधे कप से ज़्यादा है और 3/4 कप से कम है। ये जो है ये फ्रेश malai है। दूध जैसे ही आप बॉईल करते हैं और फ्रिज में रखते हैं तो एक लेयर सी इकट्ठी हो जाती है ऊपर दूध के ऊपर, वो वाली फ्रेश malai है। 3-4 दिन की malai है ये।
मलाई जो ली है वो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए, ठंडी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें ऐड करेंगे ल्यूकवार्म मिल्क एक तिहाई कप। दूध जो है हल्का कोसा गर्म होना चाहिए। जो मलाई और दूध है उसको अच्छे से फेंट लेंगे, या तो फोक की मदद से या स्पून की मदद से या विस्कर की मदद से, ऐसा विस्कर मैनुअल। इसको मिक्सी में ब्लेंड नहीं करेंगे अभी, क्योंकि अगर हम ब्लेंड करेंगे इस समय तो मक्खन निकलाएगा। तो इसको हाथ से, हल्के हाथ से विस्क करना है ताकि ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। ज़्यादा एक्यूरेसी की इसमें भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एट the end इसको भी मिक्सी में हल्का सा ब्लेंड करना है। तो ये विस्क हो चुका है। अब जो हमने मैंगो ब्लेंड किया था उसके अंदर ये मिक्सचर डाल देंगे। मैंने कहा था ना सारे घर के इंग्रेडिएंट्स हैं और बहुत ही आसान है ये बनाने में। अब कुल्फ़ी में मिठास के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ तीन से चार बड़े चम्मच चीनी के। ठंडी चीज़ों में ना मीठा बहुत अच्छा लगता है, तो चीनी थोड़ी ज़्यादा ही डलती है इसमें। मैंगो कुल्फ़ी में ना कलर जो है वो डिपेंड करता है आप किस कलर का मैंगो लेते हैं। जितना डार्क होगा उतना अच्छा कलर आएगा। अगर नहीं है डार्क तो आप उसकी जगह चुटकी भर लेमन येलो फूड कलर डालिएगा, बहुत अच्छा कलर आ जाएगा आपकी कुल्फ़ी में। मैंने यहाँ पे जो मैंगो लिया है डार्क येलो था, इसलिए मैंने यहाँ पे स्किप किया ये पार्ट। अब ना बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसे मत मिस कीजिएगा। कुल्फ़ी में क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए और कुल्फ़ी में बर्फ़ ना जमे इसके लिए हमें डालने हैं तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर के। मिल्क पाउडर है ना आपको आसानी से मार्केट से मिल जाएगा, वो छोटे-छोटे पैकेट आते हैं ना डेयरी क्रीमर के वो। पर ये क्या है, जितना भी कुल्फ़ी के अंदर वाटर कंटेंट होगा ना उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और बर्फ़ नहीं जमने देगा। अब इसमें डालेंगे दो इलायची के दाने पिसे हुए, आप इसकी जगह वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं। अब डालेंगे इसमें चुटकी भर नमक। नमक से ये मत सोचिएगा कि इसका टेस्ट नमकीन हो जाएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कुल्फ़ी में, क्योंकि नमक जो है ना वो मिठास को और इन्हांस कर देता है। अब इसको पल्स पे ब्लेंड कर लेंगे। पल्स पे ब्लेंड होने का मतलब है रुक रुक कर ब्लेंड करना, सिर्फ एक दो बार ही ब्लेंड करेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो रेडी है हमारा क्रीमी बैटर कुल्फ़ी का। देख सकते हैं आप कितना क्रीमी लग रहा है। बनने के बाद तो ये कुल्फ़ी का मज़ा ही आ जाएगा। अब इसे हम फिल करेंगे मोल्ड्स में। ऐसे एल्यूमिनियम के मोल्ड्स ले लीजिए, देख सकते हैं आप, आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएंगे। इसमें मोल्ड्स में आपको फिल करने के बाद ऊपर से पिस्ता अगर आप स्प्रिंकल करेंगे तो और अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद इसको डैप कर लीजिए ताकि कोई बबल्स ना रहे, एरेटेड ना रहे ये। अभी कहानी अधूरी है मेरे दोस्त, एंड तक बने रहें। मैं आपको इसके साथ बताऊंगी कि क्या गलती आप करते हैं कि कुल्फ़ी नहीं जमती है। इसको ऊपर से एक फॉइल पेपर से ढक देंगे ताकि ऊपर से बर्फ़ ना जमे, या आपके पास कोई प्लास्टिक शीट हो, पेपर हो तो उससे भी ढक सकते हैं। अब इसको एक घंटे रेफ्रिजरेट करेंगे और एक घंटे बाद निकालेंगे।
अब ना ये थोड़ी फर्म हो जाएगी तो क्या करेंगे, हल्का सा कट लगाएंगे फॉइल में। कट लगाने के बाद जो आइसक्रीम स्टिक्स आती हैं मार्केट से आसानी से मिल जाएंगी, वो इसमें लगा देंगे। आप पाँच से छः घंटे के लिए इसे फिर से रेफ्रिजरेट करेंगे। टाइम थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, पर ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास जमने वाली है। देख सकते हैं आप, बढ़िया बढ़िया tasty tasty creamy perfect mango kulfi ready है। हल्का सा हथेली के बीच में रोटेट कर लेंगे या पानी में हल्का सा घुमा लेंगे। देखिए देखिए कितनी बढ़िया तरीके से ये क्रीमी कुल्फ़ी जमी है। आप आसानी से घर पे बना सकते हैं, मेरा यकीन मानिए, बिना बर्फ़ वाली tasty tasty creamy mango kulfi बहुत आसानी से बना लेंगे आप। ये यमी डिलीशियस मैंगो कुल्फ़ी बनाएं और मेरे साथ शेयर करें अपने कमेंट्स एंड सजेशंस कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। और last but not the least मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे कैसे मैंने ये कुल्फ़ी जमाने की कोशिश की। मैंने ये प्लास्टिक मोल्ड भी ख़रीदा था, उसमें भी मैंने ये कुल्फ़ी जमाने की कोशिश की। इस प्लास्टिक मोल्ड में बिल्कुल भी अच्छी नहीं जमी ये कुल्फ़ी, तो आप भी ट्राई मत करना और अपना टाइम मत वेस्ट करना। जो एल्यूमिनियम के मोल्ड्स हैं उनमें बेस्ट कुल्फ़ी जमती है। और ये पेपर कप्स जिसमें हम मफ़िन्स बनाते हैं उसमें भी बिल्कुल अच्छी नहीं जमी है। छोटा सा मटका था मेरे पास, उसमें मटका कुल्फ़ी तो बहुत अच्छी जमी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और डिस्पोजेबल कप्स जिसमें चाय पानी पीते हैं उसके अंदर भी बिल्कुल अच्छी नहीं जमी, बैटर ही नहीं जमा। तो दोस्तों ट्राइड एंड टेस्टेड है ये रेसिपी, ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनने वाली है। पर कुछ बातों का ध्यान रखें जो मैंने अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर की है। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.